मानव जीवन का उद्देश्य, पर्पस ऑफ ह्यूमन लाइफ, विभिन्न धार्मिक, दार्शनिक और दृष्टिकोणों से विचार किया जा सकता है और यह विचार व्यक्ति की व्यक्तिगत दृष्टिकोण, सामाजिक संदेश और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करता है। निम्नलिखित कुछ महत्वपूर्ण दृष्टिकोण हैं जिनसे मानव जीवन का उद्देश्य समझा जा सकता है। धार्मिक दृष्टिकोण, धार्मिक परंपरा, ईश्वर के साथ योग्यता या मोक्ष प्राप्ति हो सकता है। धार्मिक विचारों के अनुसार व्यक्ति का उद्देश्य धर्मनिष्ठा, नैतिकता और आध्यात्मिक उन्नति के माध्यम से अपने आत्मा की शुद्धि होती है। दार्शनिक दृष्टिकोण, कुछ दार्शनिक दृष्टिकोणों के अनुसार मानव जीवन का उद्देश्य ज्ञान प्राप्ति, सत्य की खोज और आत्मा के आत्मज्ञान के माध्यम से अद्वितीयता की अनुभव करना होता है। सामाजिक दृष्टिकोण, सामाजिक दृष्टिकोण से मानव जीवन का उद्देश्य समाज में सहयोग और सामाजिक सुधार के माध्यम से सामाजिक समृद्धि और सामाजिक समानता को प्राप्त करना हो सकता है। व्यक्तिगत दृष्टिकोण, कुछ लोग अपने व्यक्तिगत सुख और संतोष को मानव जीवन का मुख्य उद्देश्य मानते हैं। व्यक्तिगत दृष्टिकोण से मानव जीवन का उद्देश्य अपने सपनों को पूरा करना और खुद के विकास के माध्यम से आत्मा की संतोषमय जीवन जीना हो सकता है। सांस्कृतिक दृष्टिकोण, कुछ सांस्कृतिक समुदायों में मानव जीवन का उद्देश्य संस्कृति और ग्रहण से जुड़ा होता है। इसका मतलब हो सकता है कि व्यक्ति अपनी संस्कृति को सुरक्षित रखने और प्रचारित करने का जिम्मेदारी निभाएं। इन दृष्टिकोणों के अलावा मानव जीवन का उद्देश्य व्यक्तिगत और सामाजिक संतोष, ज्ञान का अध्ययन, सेवा, सहयोग और सुख शांति का प्राप्ति भी हो सकता है। यह उद्देश्य व्यक्ति के व्यक्तिगत करने का जिम्मेदारी निभाएं। इन दृष्टिकोणों के अलावा मानव जीवन का उद्देश्य व्यक्तिगत और सामाजिक संतोष, ज्ञान का अध्ययन, सेवा।